हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है शिवम और आप सभी का अपने परिवार Tiwari sir science में स्वागत है। दोस्तों आज हम Reasoning में काउंटिंग ऑफ फिगर ट्राइंगल्स की संख्या कैसे काउंट करते हैं, Number of Triangles कैसे काउंट करते हैं, इसका Part 2 लेके आ गए हैं। पहले पार्ट में हमने पांच टाइप से हमने देखा था कि किस तरह से पांच टाइप से क्वेश्चन आते हैं हमारे एग्जाम में, है ना। पांच टाइप हमने देखे थे, ट्राइंगल्स के पांच प्रकार देखे थे, उनको बढ़िया अच्छे से समझा था, एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर किया था, है ना, और छोटी छोटी आकृति को समझा था। अब हम करने वाले हैं कि छोटी छोटी आकृतियों से मिलकर जो बने प्रश्न होते हैं बड़े वाले, उनको हम कैसे करेंगे, है ना। तो चलिए आज हम थोड़ा सा एक दो टाइप और देख लेते हैं, फिर उसके बाद क्वेश्चन की करते हैं अच्छे से प्रैक्टिस। तो बने रहिए हमारे साथ आप video के एंड तक, और video को अभी से कर दीजिए लाइक। अगर आपको video पसंद आता तो आप शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, है ना। अपने जितने भी आपके व्हाट्सएप में ग्रुप हैं स्टडी वाले, उन सब में शेयर कर दीजिए, जिससे हर एक स्टूडेंट की हेल्प हो सके, है कि नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों छठवां टाइप है हमारा। हमने पिछले video में पांच टाइप डिस्कस कर लिए थे, अब हमारा छठवां टाइप है। इसमें अगर स्क्वायर टाइप में आ जाए, देखिए स्क्वायर शेप में आ जाए और इस तरह से अगर बीच से डिवाइड की हुई है, या हम कह सकते हैं विकर्ण गए हों, है ना, तो इसमें जो ट्राइंगल्स बनते हैं अगर इस तरह से आ जाए, तो अगर पूछ ले आपसे एग्जाम में इस तरह से शेप आ जाए और पूछे ट्राइंगल्स की संख्या कितनी है, त्रिभुजों की संख्या कितनी है, तो आप कैसे काउंट करेंगे बताइए। चलिए यहाँ से काउंट करना शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, यानी यहाँ से कह सकते हैं एक दो तीन चार, यहाँ से तो ये चार ट्राइंगल्स हमको दिख रहे हैं ना। फिर यहाँ से देखिए, यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से ये पूरा पाँच और यहाँ से ये पूरा छः, इस तरह से छः हो गए, है ना। फिर यहाँ से देखिए इस कॉर्नर से, इस कॉर्नर से ये पूरा ये सात और इस कॉर्नर से ये पूरा आठ। तो इस तरह से हम कह सकते हैं इसमें ना ट्राइंगल्स हमारे होंगे आठ, है ना। लेकिन फिगर जब थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, है ना, तो उस तरह से हमें गिनने में थोड़ा सा क्या हो जाती है, प्रॉब्लम हो जाती है, समस्या हो जाती है, है ना। हम खुद कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम कितने ट्राइंगल काउंट कर गए, कितने बाकी हैं, कौन सा काउंट किए, कौन सा नहीं किए, है कि नहीं। तो इसको हम कैसे समझें, क्या है हमारा कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट है हमारा, देखिए इसमें आप नंबरिंग कर लीजिए। अगर आपको दिख रहा है कहीं पे भी स्क्वायर शेप दिख रहा है, है ना, और उसके कॉर्नर्स को आपस में मिलाया गया है, या हम कह सकते हैं उसमें लाइन है, है ना, लाइन खींची गई है जो जो इनकी भुजा पे टच हो रही है इस तरह से, है ना। तो हम यहाँ पे नंबरिंग देना स्टार्ट कर देते हैं। नंबरिंग देंगे और जितना नंबर आता है ना हमारा आखिरी में, है ना, उसका डबल यानी दो का गुणा कर देते हैं। तो यहाँ से देखिए हम कह सकते हैं कि फोर नंबर आया तो यहाँ का इसका दो गुना कर देंगे तो यहाँ से आ जाएगा आठ। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, है ना। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें भी देखिए सेम सेम डायग्राम दिख रहा है हमको, आप बताइए सेम डायग्राम दिख रहा है स्क्वायर में, देखिए यहाँ से विकर्णों को मिलाया गया है ना, या बोल सकते हैं कॉर्नर को, और यहाँ से देखिए इसकी भुजा में, भुजा से भुजा पे लाइन गई हुई है, है ना। तो यहाँ से आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ से सभी में ट्राइंगल्स बन रहे हैं, है ना। तो यहाँ से देखिए कैसे one two three four five six, तो यहाँ से भी नंबर देना स्टार्ट कर देते हैं हम, है ना। अब आखिरी नंबर जो हमारा आता है सिक्स, है ना, तो सिक्स का डबल कर देंगे, यानी हम कह सकते हैं इसमें ट्राइंगल्स ऑफ कितने होंगे, बारह। Number of Triangles कितने होंगे, बारह। तो आपको एक कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, है ना। तो यहाँ से हम कितनी भी लाइन खींच दें, लेकिन सभी लाइन में जैसे यहाँ से हम मिला देते हैं तो यहाँ से हमारे बनने चाहिए ट्राइंगल्स, ट्राइंगल्स बनने चाहिए। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ से हमारे आ जाएंगे बारह, है ना। तो ये टाइप आपको समझ में आया होगा, है ना। इससे बनने वाली कॉम्प्लिकेटेड आकृति क्या है, इससे फिगर क्या है, कितना कॉम्प्लिकेटेड फिगर बन सकता है एग्जाम में। तो चलिए अब क्वेश्चन की करते हैं प्रैक्टिस। तो देखिए ये रहे दोस्तों हमारे फिगर रहे, है ना। इनमें हमें Number of Triangles निकालने हैं, तो कैसे निकालेंगे, है ना। ये अभी जो हमने छठवां टाइप बताया ना आपको, इसके पहले हमने छठवां टाइप बताया, तो उसी से मिलती जुलती आकृति आप देख पा रहे होंगे, समझ पा रहे होंगे, लेकिन यहाँ पे ना दो स्क्वायर दे दिए हैं, अंदर और बाहर, है ना। तो इसको कैसे करेंगे, देखिए कैसे करेंगे समझते हैं। आप पहले बड़े वाले स्क्वायर में देखिए, है ना। बड़े वाले स्क्वायर में क्या करना होता है, नंबर देना होता है। तो यहाँ से आप नंबर दीजिए one two three four five six seven eight, है ना। और फिर हम क्या करते हैं, इसका डबल कर देते हैं, यानी हम कह सकते हैं बड़े वाले ट्राइंगल से हमारे आ जाएंगे सिक्सटीन। सिक्सटीन क्या आ जाएंगे, त्रिभुज, है कि नहीं, समझ में आया आपको किस तरह से आ रहे हैं सिक्सटीन त्रिभुज, है ना। फिर इसके बाद ये जो अंदर छोटा सा स्क्वायर बना रखा है, है ना, छोटा सा स्क्वायर बना रखा है, यहाँ से भी त्रिभुज बन रहे हैं हमारे, है ना। देखिए आप गिनिए गिनिए, यहाँ से देखिए ये त्रिभुज बन रहा है ये, तो इसमें भी नंबरिंग करनी पड़ेगी, one two three four five six seven eight, है ना। तो इस तरह से भी आपको नंबरिंग करनी पड़ेगी। अब देखिए एट अंदर आए, एट बाहर आए, है ना। अगर अंदर वाले की बात करें तो इसमें कितने त्रिभुज बनेंगे, सोलह यहाँ से भी बन जाएंगे, है ना। यहाँ से भी सोलह बन जाएंगे, तो हम कह सकते हैं सोलह ये त्रिभुज बन जाएंगे। तो टोटल अगर त्रिभुज हम पूछें आपसे ट्राइंगल्स, तो टोटल ट्राइंगल्स की संख्या हो जाएगी हमारे थर्टी टू, है ना। तो ये राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारा थर्टी टू। तो इस तरह से आप सॉल्व करेंगे इस सवाल को। तो आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, आपको करना कुछ नहीं है। अगर आपको स्क्वायर दे रखा है कहीं पे, है ना, और उसकी भुजाओं को आमने सामने वाली भुजाओं को या उसके कॉर्नर को आपस में मिलाया गया है, तो इस तरह से आप नंबरिंग दीजिए। जो बड़ा नंबर आएगा ना, सबसे बड़ा नंबर आएगा ना, है ना, यानी जितने काउंट करने के बाद आएंगे हम कह सकते हैं उनका दो से मल्टीपल करना है, डबल कर देना है। तो यहाँ से हमारा सोलह ऊपर वाले में, बड़े वाले में स्क्वायर में आ जाएगा और छोटे वाले स्क्वायर में भी सोलह आ जाएंगे। तो यहाँ से हमारे बत्तीस ट्राइंगल्स हो जाएंगे, है ना। अब आप ये मत कहिएगा कि यहाँ से देखिए इन दोनों को ऐड करने के बाद, इसको ऐड करने के बाद अगर इन दोनों को ऐड कर दें तो यहाँ से ये ट्राइंगल्स बनता है, इसको हम काउंट कर चुके हैं बड़े वाले के साथ, है ना। तो इस तरह से हम काउंट कर सकते हैं, है ना, आपको माइंड में रखना है। चलिए हम दूसरा क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए इसके साइड में आकृति जो दे रखी है ये वाली, तो कैसे करेंगे, माइंड लगाइए, दिमाग लगाइए। इसमें हमें Triangles, Number of Triangles बताने हैं, कैसे बताएंगे। देखिए नंबरिंग दीजिए वन टू और यहाँ से थ्री फोर, है ना, वन टू थ्री फोर। यहाँ पे हमारे ट्राइंगल्स नहीं बन रहे, है ना। आप गलती से भी इसको डबल मत करिएगा, गलती से भी आप डबल मत करिएगा। यहाँ पे आपको साफ साफ दिख रहा है कि एक ट्राइंगल्स यहाँ से यहाँ तक है, दूसरा यहाँ से यहाँ तक है, तीसरा यहाँ से यहाँ तक है, चौथा यहाँ से यहाँ तक है, है ना। अगर पांचवें ट्राइंगल्स की बात करें तो पांचवा यहाँ से यहाँ तक बनेगा और छठवां यहाँ से यहाँ तक बनेगा। तो इसमें टोटल ऑफ ट्राइंगल कितने बनने वाले हैं हमारे, है ना, छः बनने वाले हैं। त्रिभुजों की संख्या कितनी होने वाली है, छः त्रिभुज, है ना। तो इस तरह से हम काउंट करेंगे, है ना। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए होंगे, यहाँ पे थोड़ा सा आपको झटका लगा होगा एक ठो। यहाँ पे देखिए, क्योंकि यहाँ पे हमें ट्राइंगल्स नहीं यहाँ पे बन रहे हैं, है ना। अगर यहाँ पे, यहाँ पे भी हमारा विकर्ण होता तो हमारे सारे ट्राइंगल्स बनते, है ना, तो फिर हम काउंट कर लेते उस तरह से, है ना। लेकिन यहाँ पे ऐसा कहीं कुछ नहीं है। तो यहाँ पे पहले समझिए, आप डायग्राम को समझिए, फिगर को समझिए किस तरह से, है ना। चलिए अगली आकृति हमारी ये है, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, कैसे करेंगे आप इसको समझिए, कैसे करेंगे। देखिए यहाँ पे हमने बताया, यहाँ पे हमने आपको समझा दिया कि यहाँ पे आकृति ये आप नंबरिंग करिए, सभी ट्राइंगल्स बन रहे हैं वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, है ना। इस तरह से आपने नंबरिंग कर ली, कर ली ना नंबरिंग। और इसको क्या करना है, डबल, यानी हम कह सकते हैं यहाँ से स्क्वायर से हमारे, ये स्क्वायर से हमारे कितने बन जाएंगे, है ना, बारह, बारह त्रिभुज बन जाएंगे। बताइए, बारह त्रिभुज बन जाएंगे। और ऊपर वाले से, ऊपर वाली आकृति को हमने पहले video में बता रखा है, है ना, पहले video में हमने बता रखा है कि फर्स्ट सेकंड एंड ये पूरा थर्ड। तो यहाँ से बनते हैं हमारे तीन ट्राइंगल्स, तीन त्रिभुज बनते हैं। अगर आपने पहला video नहीं देखा तो आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप उसको पहले देख लीजिए, फिर इसके बाद ये बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है, है ना। तो यहाँ से देखिए हम कैसे काउंट किए, अलग अलग है ना, ये आकृति को अलग काउंट किए, ये आकृति को अलग काउंट किए। अब देखिए इन दोनों को जब जोड़ देते हैं ना, जब दो आकृति को आपस में ऐड करते हैं ना, तो वहाँ पे हमें देखना होता है कि इनके जोड़ने से कोई ट्रायंगल्स बना क्या। हाँ, तो देखिए यहाँ पे हमने जोड़ा ना, तो यहाँ से पूरा ये एक ट्रायंगल्स बनेगा, है कि नहीं, और यहाँ से एक एक ट्रायंगल्स बन जाएगा। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि यहाँ से दो ट्रायंगल्स और बन जाएंगे। तो यहाँ से हम कह सकते हैं बारह तीन पंद्रह प्लस दो, यानी हम कह सकते हैं नंबर्स ऑफ ट्रायंगल हमारे हो जाएंगे सत्रह, त्रिभुजों की संख्या हमारी सत्रह हो जाएगी। इस तरह से हम काउंट करेंगे। तो आपको समझ में आया होगा ये कॉन्सेप्ट, है ना, किस तरह से हम सवाल को डील करेंगे। अगर आपको कोई भी कॉम्प्लिकेटेड आकृति दिखती है, डायग्राम दिखता है, उसको ब्रेक कर करके पहले काउंट करिए। ब्रेक करके काउंट करेंगे, उसके बाद जब उनको आपस में रिलेट करेंगे, जोड़ेंगे, तो वहाँ पे देखिए कि जोड़ने से कोई ट्राइंगल्स बन रहा है, अगर बन रहा है तो उनको काउंट कर लीजिए। तो इस तरह से आप काउंट कर सकते हैं। तो चलिए इस सवाल को आप सॉल्व करिए, खुद से सॉल्व करिए। अगर आप ऐसा सवाल सॉल्व कर पा रहे हैं तो समझ जाइए कि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है, है ना, आप सीख चुके हैं। देखिए कैसे करेंगे। यहाँ पे देखिए ये आकृति हम पहले बताए थे आपको, है ना, यहाँ से एक आकृति, यहाँ से हम कह सकते हैं वन टू थ्री फोर, है कि नहीं, फोर है। तो यहाँ को, यहाँ पे अगर Triangles, Number of Triangles देखें तो यहाँ से कितने हो जाएंगे, यहाँ से हम कह सकते हैं हमारे चार दूनी आठ, चार इंटू दो, यहाँ से हो जाएंगे हमारे आठ त्रिभुज। यहाँ से आठ, यहाँ से आठ, क्योंकि ये दोनों सेम है ना, ब्रेक कर लीजिए, यहाँ यहाँ से आठ, यहाँ से आठ, यहाँ से आठ, तो हम कह सकते हैं यहाँ से आठ और यहाँ से आठ, है ना। ये तो हमने अलग अलग काउंट कर लिए, है ना, अलग अलग काउंट कर लिए। अब देखिए जब इनको आपस में रिलेट करेंगे तो यहाँ से एक ट्राइंगल्स ये बनेगा, दूसरा ये बनेगा, बनेगा ना, तो यहाँ से दो ट्राइंगल्स और हो जाएंगे। तो यहाँ हम कह सकते हैं आठ तीन चौबीस प्लस दो, है ना। फिर इसके बाद यहाँ से देखिए, यहाँ से एक ये बनेगा, यहाँ से एक ये बनेगा, फिर दो, है ना। तो यहाँ से हम कह सकते हैं हमारे Number of Triangles हो जाएंगे अट्ठाईस त्रिभुज। इस तो इस तरह से हम इस आकृति को काउंट कर लेंगे। अगर आपको ये आकृति समझ में आई है करने के लिए, आप इस डायग्राम में नंबर्स ऑफ ट्राइंगल्स निकाल के नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए अगर आपको समझ में आया है, है ना। सुन रहे हैं ना आप, हम क्या कह रहे हैं, ये वाली आकृति के नंबर्स ऑफ ट्राइंगल निकालिए और नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। ये वाला सवाल आप खुद करने वाले हैं। देखिए इन डायग्राम को देखिए, इन आकृतियों को देखिए, आप कैसे सॉल्व करेंगे, है ना। पहले लेक्चर में हमने इसकी एक्सप्लेन डिफिनीशन बता रखी है, इसको समझा रखा है इस तरह से कैसे काउंट करेंगे। अगर इस तरह से देखिए कोई ट्राइंगल्स है, कोई ट्राइंगल्स है, इसमें वर्टिकल से इसके इसके वर्टिकल से शीर्ष से, है ना, बेस में, बेस में कोई लाइनें आई हुई हैं, है ना।
तो हम कह सकते हैं यहाँ से ये हमारा बेस हो जाएगा इस तरह से। तो इनको काउंट करने के लिए हम काउंटिंग करते हैं वन टू थ्री फोर इस तरह से, वन टू थ्री फोर। जब इसमें हॉरिजेंटल लाइन नहीं होती हैं तो इस तरह से हम काउंट करते हैं, है ना। फिर हमने बताया था इसका मतलब यहाँ से आप काउंट कर लीजिए, नंबर्स काउंट कर लीजिए, तो यहाँ से हमारे ट्राइंगल्स हो जाते हैं छः चार दस, तो यहाँ से हमारे ट्राइंगल्स हो जाते हैं दस। लेकिन जब ये क्षैतिज लाइन आ जाती हैं, क्षैतिज लाइन, तो ये क्षैतिज लाइन देखिए यहाँ से अगर हम बात करें यहाँ से ऊपर से यहाँ से पूरा, तो वही शेप बना रहे हैं, है ना, वही सेम शेप बना रहे हैं। यहाँ से नंबर करेंगे आप वन टू थ्री फोर, है ना, तो इस तरह से आप ऐड करेंगे तो ऊपर अगर यहाँ से ये पूरी आकृति की बात की जाए तो यहाँ से हमारे ट्राइंगल्स हो जाएंगे टेन। अब यहाँ से क्षैतिज लाइन आ जाती है, ये देखिए, तो ये एक बेस बना देती हैं। ये क्या बनाती हैं, एक बेस, है ना। तो हमने आपको कहा था कि जहाँ पे आपको बेस दिखे ना, बेस दिखे और बेस के बगल से दो लाइन गई हों और उसके शीर्ष पे अगर टच हो रही हैं इस तरह से, देखिए ये बेस है एक, है ना, इसके बगल से ये दो, एक लाइन ये है, एक लाइन ये है, दोनों लाइन ऊपर गई हैं और उसके शीर्ष पे यहाँ पे टच हो रही हैं, है ना। तो वहीं पे जैसे यहाँ पे हम देखिए ये बेस है, है ना, ये बेस है, इसके बगल से ये दो लाइन गई हुई हैं, ये शीर्ष में टच हो रही हैं। और इसके बगल में ये बेस है, ये बेस है, ये दो लाइन है ऊपर टच हो रही हैं। तो इस तरह से हम नंबरिंग दे दिए। अब यहाँ पे भी आपको नंबरिंग देना है वन टू थ्री फोर, है ना, तो यहाँ से भी हमारे टेन हो जाएंगे, वन टू थ्री फोर, यहाँ से भी हमारे टेन हो जाएंगे, और यहाँ से वन टू थ्री फोर, तो यहाँ से भी हमारे टेन हो जाएंगे। तो इस तरह से हम निकाल सकते हैं कि नंबर ऑफ ट्राइंगल हमारे कितने हो जाएंगे, फोर्टी, है ना। आया ना आपको समझ में, है ना अच्छी ट्रिक। इस तरह से हमें सॉल्व करना है। जहाँ पे आपको बेस दिखे ना, जहाँ पे आपको बेस दिखे उसके बगल से दो लाइनें दिखें और वो लाइनें शीर्ष पे टच हो रही हों, अगर ट्राइंगल्स में बात कर रहे हैं हम, टच हो रही हों, है ना, तो इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। इस तरह से आपको नंबरिंग दे देनी है, नंबरिंग, लेकिन एक बेस पे, जैसे देखिए ये पूरा एक बेस है, सेम बेस, तो यहाँ से पूरी काउंटिंग देंगे, है ना। फिर ये दूसरा बेस आ जाता है, तो यहाँ पे अलग अलग काउंटिंग देनी है, ये नहीं कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, इस तरह से नहीं देनी, गलती मत करना। तो अगर हम इस आकृति की बात करें तो आप कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए समझिए, हमने क्या बताया, कहीं पे बेस दिख रहा हो आपको, नीचे से सॉल्व करिए, ऊपर से, है ना, ऊपर से कर लेते हैं। देखिए यहाँ से, ये देखिए पहले सेम आकृति है ऊपर वाली, तो यहाँ से हम कह देंगे वन टू थ्री फोर, तो यहाँ से हमारे नंबर्स ऑफ ट्राइंगल आ जाएंगे टेन, है ना। इसमें भी आ रखे हैं टेन, इसमें भी आ रखे हैं टेन। फिर इसके बाद यहाँ से देखिए, फिर वन टू थ्री फोर, तो यहाँ से भी हमारे नंबर्स ऑफ ट्राइंगल्स आ जाएंगे टेन। काउंट इनको ऐड है करना है। यहाँ से देखिए चार तीन सात दो नौ एक दस, तो यहाँ से आ जाएंगे दस। फिर इसके बाद, इसके बाद बताइए, देखिए यहाँ से, यहाँ से देखिए, यहाँ से बेस दे रखा है, तो यहाँ से वन यहाँ बेस है दो, यहाँ टू, और यहाँ पे बेस है यहाँ थ्री, है ना। और इनके बगल से दो लाइनें गई हैं, शीर्ष में टच भी हो रही हैं, तो यहाँ से हमने दे दिया नंबरिंग, और यहाँ से हमारा आता है जोड़ने के बाद छः, है ना। फिर यहाँ से देंगे क्या? हाँ देंगे, बिल्कुल देंगे। यहाँ से देखिए, यहाँ से दो लाइनें इसके बगल से गई हैं बेस के, शीर्ष में टच हो रही हैं, तो यहाँ से वन टू थ्री, तो यहाँ से भी आ जाएगा सिक्स। और यहाँ पे देंगे क्या? बिल्कुल देंगे। देखिए ये लाइन ये लाइन दोनों शीर्ष पे टच हो रही हैं, तो यहाँ से हम वन और टू, तो इस तरह से हम कह कह देंगे यहाँ से दो एक तीन, है ना। इनको ऐड कर लीजिए, दस दस बीस और बीस छः छब्बीस छः बत्तीस तीन पैंतीस, तो यहाँ से नंबर्स ऑफ ट्राइंगल हमारे आ जाएंगे थर्टी फाइव। इस तरह से सॉल्व करेंगे। बताइए इजी है, है ना इजी? बेस्ट अप्रोच बता रहे हैं हम आपको एग्ज़ाम की दृष्टिकोण से। railway एनटीपीसी में बहुत बार ऐसे क्वेश्चन आए हैं, तो आप ध्यान रखिए इस बार एनटीपीसी में ऐसे क्वेश्चन फिर से आएंगे और आप मिस मत करिएगा। इसीलिए हम आपको कहते हैं कि आप कोई भी लेक्चर मिस मत किया करिए, क्योंकि लेक्चर में जो भी कंटेंट हम लेके आते हैं तो बेस्ट कंटेंट लेके आते हैं हम आप, आपके लिए। तो आपको ये समझ में आए होंगे दोनों डायग्राम, एक नंबर के क्वेश्चन है ये। अगर आपको थोड़ा अगर डाउट रह जाता है तो आप पहले पहला लेक्चर देख लीजिए, है ना। पहला लेक्चर देख लेंगे तो आपकी इमेज क्लियर हो जाएगी। उसके बाद आप इस लेक्चर को देखिए तो आपको एक एक पॉइंट समझ में आएगा, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपके माइंड में सेट हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं हम। कैसे किया जाए, ऐसी आकृति आ जाएगी। देखिए कैसे करेंगे, ऊपर वाला जो हमने टाइप किया ना अभी, सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है। जहाँ पे आपको बेस दिखेगा उसके बगल से दो लाइन शीर्ष में टच हो रही हैं तो वहाँ पे नंबरिंग देंगे। तो यहाँ से देखिए नीचे से इसको सॉल्व करना उचित रहेगा, ऊपर से भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ से पूरी लाइन नहीं है, यहाँ से, तो यहाँ से नंबर देंगे एक, तो यहाँ से ट्राइंगल्स आएगा एक, है ना। फिर इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए बेस दिख रहा है, यहाँ पे है ना बेस, और यहाँ से दो लाइन ऊपर शीर्ष में टच हो रही हैं यानी वन और टू, तो यहाँ से हमारे आ जाएंगे ट्राइंगल्स थ्री, है ना। फिर इसके बाद यहाँ नीचे आते हैं तो यहाँ से वन टू थ्री फोर, और यहाँ पे देंगे क्या आप नंबर, यहाँ पे नंबर देंगे नहीं देंगे क्योंकि बेस ही नहीं है ना बेस। तो यहाँ से हम कह सकते हैं चार तीन सात, चार तीन सात और तीन दस, तो यहाँ से हमारे नंबर्स ऑफ ट्राइंगल आ जाएंगे दस। तो इस तरह से हम सॉल्व कर सकते हैं, है ना। फिर इसके नीचे अभी फिर से ये बड़ा वाला बेस है, है ना, ये पूरे में बेस है देखिए, तो यहाँ से हम सभी में नंबर्स देंगे one two three four five six. तो इस तरह से हम कह सकते हैं यहाँ से दस पाँच पंद्रह छः इक्कीस, तो यहाँ से ट्राइंगल्स आ जाएंगे हमारे पास इक्कीस, नंबर्स ऑफ ट्राइंगल आ जाएंगे इक्कीस। आप इनको ऐड कर लीजिए, छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह और पंद्रह पाँच बीस एक इक्कीस, है ना। अब इन नंबर्स को आपस में आपस में क्या करना है, अब इन नंबर्स को आपस में क्या करना है, जोड़ देना है, है ना। इक्कीस दस इकतीस और इकतीस और चार पैंतीस, तो नंबर्स ऑफ ट्राइंगल यहाँ से भी आ जाएंगे हमारे पास पैंतीस। तो इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हैं ना। एग्ज़ाम में अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो आपको क्वेश्चन उड़ा देना है, है ना, क्योंकि इसमें आपके साथ साथ हमारी भी मेहनत है, हम भी एफर्ट लगा रहे हैं आपको बेस्ट से बेस्ट अप्रोच सिखाने का। तो आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि अगर आपको ऐसा क्वेश्चन मिलता है ना तो आपको उसको मिस नहीं करना, छोड़ना नहीं किसी भी हालत में, आपको उसे मिस नहीं करना, स्किप नहीं करना क्वेश्चन को। चलिए अगला क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है ये, कैसे सॉल्व करेंगे बताइए एक बार, कैसे सॉल्व करेंगे, है ना। इसको हम बता रखें, देखिए अगर इसको फिगर को उल्टा करके देखें यहाँ से तो ये ट्राइंगल्स मिल रहा है, ये यहाँ से पूरा ये ट्राइंगल्स मिल रहा है ना, ये ट्राइंगल्स है ना। इसमें बेस है वन टू थ्री, बेस दिख रहा है और बेस के बगल से दो लाइन, जैसे अगर इस बेस की बात करें तो यहाँ से ये दो लाइन इसके सिर से मिल रही हैं, यहाँ पे, यहाँ पे भी देखिए ऐसे मिल रही हैं, यहाँ पे भी। तो यहाँ से हम कह सकते हैं इनको नंबरिंग देंगे, हाँ, तो यहाँ से देखिए ऐसे सीधे लिख देते हैं वन टू थ्री, तो यहाँ से नंबर्स ऑफ ट्राइंगल हमारे कितने आ जाएंगे, कितने आ जाएंगे बताइए बताइए, सिक्स आ जाएंगे, है ना। फिर यहाँ से ये काट दीजिए, ये आकृति को काट दीजिए। अब यहाँ से देखिए जब ऐसी आकृति होती है, है ना, एक ट्राइंगल्स में बीच में लंब पड़ा होता है, अगर इसको सीधा करके रखेंगे तो एक आकृति है त्रिभुज की, ट्राइंगल्स की, बीच में लंब पड़ा हुआ है, है ना। यहाँ से अगर इसको समझें तो यहाँ से देखिए ये पूरी आकृति है और ये बीच में लंब पड़ा हुआ है, इस तरह से दिखेगी, है ना। और इसमें हम नंबर ऑफ ट्राइंगल हम बता चुके हैं आपको पहले लेक्चर में, थ्री होते हैं, कैसे, वन टू और ये पूरा बनने वाला थ्री, तो यहाँ से हम कह सकते हैं थ्री, है ना। अब क्या है, अब जब दो ब्रेक करके तो हमने काउंट कर लिया, लेकिन जब दो आकृति को आपस में ऐड कर देते हैं तो उनसे बनने वाले ट्राइंगल्स को देखेंगे तो देखिए ये तो हम काउंट कर चुके हैं यहाँ से, है ना, यहाँ से लेते हैं, ये तो हम काउंट कर चुके हैं। अब इसके बाद यहाँ से एक ये बन जाएगा, यानी प्लस वन। बताइए समझ में आया ना। इस पॉइंट से लेते हैं तो इस पॉइंट से तो ये हम काउंट कर चुके हैं ना, है ना। फिर इसके बाद इस पॉइंट से देखिए, इस पॉइंट से यहाँ, यहाँ तक एक बन जाएगा, है ना, प्लस यहाँ से यहाँ तक ये पूरा बन जाएगा प्लस वन। तो यहाँ से देखिए छः तीन नौ दो ग्यारह, तो यहाँ से नंबर्स ऑफ ट्राइंगल कितने आ जाएंगे, ग्यारह। आपको ये दिखा नहीं क्या, यहाँ पे देखिए एक है ये, है ना, ये आपको समझ में आया ना एक कैसे आया। ये यहाँ से, यहाँ से हम देखेंगे तो ये पूरा ट्राइंगल्स बनेगा। इसको हमने थोड़ा काउंट किया था, हमने अलग-अलग आकृतियों को गिना था। अब इसके बाद जब इनको ऐड कर देंगे तो यहाँ से पूरा ये ट्राइंगल्स बनेगा और दूसरा यहाँ से बनेगा, तो एक प्लस एक, इस तरह से नंबर्स ऑफ ट्राइंगल हमारे आ जाते हैं ग्यारह। तो इस तरह से हम बेस्ट अप्रोच लगा के इन सवाल को उड़ा सकते हैं।
देखिए आप सातवां टाइप है हमारा, ये थोड़ा सा हाई लेवल के क्वेश्चन हो जाते हैं, तो आप ये भी कर लीजिए। देखिए समझिए थोड़ा सा, है ना। यहाँ से देखिए ये ट्राइंगल्स है, है ना। इसमें देखिए base one two three, one two three, है ना, यानी दो साइड में हमारे बेस क्या हैं, बराबर हैं। इस साइड बेस हमारा सिर्फ एक है, है ना। दो साइड बेस हमारे बराबर हैं, ऐसी आकृति को सममिति आकृति कहते हैं, सिमेट्रिक फिगर कहते हैं, है ना। इसकी टू साइड हमारी क्या है, सममित है, सममित है। यहाँ पे बेस की संख्या बराबर है। तो कैसे किया जाए, कैसे करेंगे, इस फिगर को भी देखिए, one two three four, one two three four, यहाँ पे भी बेस दो साइड बराबर है, है ना। तो यहाँ पे अगर आपको दिख जाता है ना, यहाँ पे अगर आपको दिख जाता है ना, तो आप सीधे क्या करिए, ट्राइंगल्स नहीं गिन सकते आप, गिनेंगे कंफ्यूज हो जाएंगे, गिनेंगे कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इस तरह से ट्राइंगल्स आपको गिनना नहीं है। देखिए इसकी थोड़े से एक ट्रिक है आपको माइंड में रखनी है। अगर दो साइड से बेस हमारे समान है, है ना, आकृति हमारी सममित है यहाँ से, तो देखिए बेस गिनिए वन टू थ्री, यानी थ्री बेस है ना हमारे, है ना। जो जितने बेस होंगे उसका हमें कर देना क्यूब, तो यहाँ से ट्राइंगल्स की संख्या आ जाएगी ट्वेंटी सेवन। है आसान? और आसान चाहिए क्या आपको? इससे आसान तो आपको मिल ही नहीं सकता, सबसे बेस्ट अप्रोच है ये, है ना। यहाँ से बेस गिनिए, बेस कितने बेस हैं, तीन बेस हैं, तीन का क्यूब कर दीजिए, है ना। यहाँ से अगर बेस गिने वन टू थ्री फोर, तो फोर बेस है ना, फोर, तो यहाँ से फोर का क्यूब कर दीजिए, तो क्यूब क्यूब, है ना। तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास सिक्सटी फोर। तो यहाँ से नंबर्स ऑफ ट्राइंगल आ जाएंगे हमारे पास सिक्सटी फोर। है स्मार्ट तरीका, समझ में आया ना आपको? इस तरह से करना है। अब इस तरह से कभी भी कोई भी फिगर आ जाए, है ना, आप दो साइड देखिए, उसकी दो साइड देखिए, अगर दो साइड में बेस समान है ना, दोनों साइड, यहाँ से बेस काउंट कर लीजिए, है ना, दोनों साइड बेस समान है तो बेस का क्यूब करना होता है, यानी चार का क्यूब कर देंगे तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास चौंसठ। तो इस तरह से हम सॉल्व कर सकते हैं। तो आप ये तरीका माइंड में रखिएगा। और चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। तो ये क्वेश्चन आ जाता है हमारा, और इस क्वेश्चन को हमने पिछले लेक्चर में भी डिस्कस किया था, है ना, और इसकी एक ट्रिक भी बताई थी, लेकिन कुछ बच्चों को इसकी ट्रिक पसंद नहीं आई थी। एक हमारी सममित आकृति है, देखिए कैसे, one two three four, one two three four, है ना, वन टू थ्री फोर, इसके तीनों साइड में बेस समान होंगे। जो पिछली वाली आकृति बताई उसमें दो साइड बेस समान होंगे, इसमें तीनों साइड बेस समान होंगे, है ना। तो इसकी हमने ट्रिक बताई थी कि यहाँ से जो बेस है ना, यहाँ से वन टू थ्री फोर नंबर लिख लीजिए, इसकी ट्रिक बताई थी वन टू थ्री फोर, है ना, इस तरह से नंबर लिख लीजिए। अब इसको एज इट इज़ लिख दीजिए वन, है ना, फिर इसको इसमें जोड़ के लिख दीजिए यानी थ्री, और इसको इसमें जोड़ के लिख दीजिए, यहाँ से आ जाएगा हमारा छः, और इसको इसमें जोड़ के लिख दीजिए तो यहाँ से आ जाएगा हमारा दस, है ना। फिर इन नंबर्स को आपस में जोड़ लीजिए, यही बताया था ना हमने। तो देखिए दस और यहाँ से छः सोलह और तीन उन्नीस एक बीस, तो यहाँ से आ जाएगा बीस। लेकिन नंबर्स ऑफ ट्राइंगल अभी बीस नहीं आए। फिर हमने बताया था कि पहला वाला छोड़ दीजिए, पहला वाला छोड़ दीजिए, दूसरा वाला ले लीजिए, तीसरा छोड़ दीजिए, चौथा ले लीजिए, यानी यहाँ से छः और सात और ले लेना है और प्लस सात कर देना है इसमें, तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी सेवन। तो कुछ बच्चों को ये समझ में नहीं आया था, है ना, वो कह रहे थे कि सर इसका कोई दूसरा तरीका बताइए। तो देखिए दूसरा तरीका इसका क्या होता है, दूसरी ट्रिक क्या है, इस तरह की अगर आपको कहीं भी आकृति दिखती है, पिछले वाले टाइप में, पिछले वाले टाइप में दो हमारे बेस यानी दो साइडें जो हैं उसमें बेस बराबर हैं, बेस की संख्या बराबर है, और इसमें हमारे तीन बेस हैं, ती-, तीनों साइड बेस बराबर हैं, तो कैसे करें, इसकी बेस्ट ट्रिक बता रहे हैं हम आपको। बेस काउंट करिए, one two three four, one two three four, है ना, और फोर का कर दीजिए इसमें स्क्वायर। इसमें क्या करेंगे आप, इसमें कर देंगे स्क्वायर, यानी चार का स्क्वायर सोलह, है ना, चार का कर दिए स्क्वायर आपने सोलह, और सोलह को करिए दो से गुणा, यानी इसका डबल कर दीजिए, सोलह दूनी बत्तीस, है ना, क्या आता है बत्तीस, और बत्तीस में पाँच घटा लीजिए, बत्तीस में पाँच घटा लेंगे तो आ जाएगा हमारा सत्ताईस, ये हमारा आंसर है, है ना। तो कितनी भी बड़ी आकृति हो, ऐसा नहीं है कि ये ट्रिक, ये ट्रिक खाली इसी आकृति में काम आएगी, कितनी भी बड़ी हो, है ना। अगर आकृति देखिए इसी में हम सॉल्व करके देखते हैं, यहाँ से आकृति हम यहाँ से इरेज कर दें, है ना, तो यहाँ से तीन बेस वाली आकृति नहीं बनेगी, देखिए यहाँ से तीन बेस वाली आकृति नहीं बनेगी, है ना, तीन बेस वाली। और तीन बेस वाली आकृति में हम कल निकाले थे कि तेरह ट्राइंगल्स होते हैं, तेरह त्रिभुज होते हैं। इसमें कैसे लगाएंगे, देखिए तीन बेस वाली है ना, तीन बेस वाली, तो यहाँ से तीन का करना है हमें स्क्वायर, तो तीन का करेंगे हम स्क्वायर तो क्या आ जाता है, यहाँ से देखिए तीन का करते हैं स्क्वायर तो आ जाता है नाइन, और नौ का करना है दो से गुणा, यानी नौ को डबल कर देना है, तो यहाँ से आ जाता है अठारह हमारा, है ना, और इसमें पाँच घटा देना है, तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास तेरह। कल भी हम तेरह निकाले थे इस ट्रिक से, है ना, आज हमने इस ट्रिक से निकाल दिए तेरह। तो इस तरह से ये ट्रिक आपको समझ में आ जाएगी, है ना, तो इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, बढ़िया ट्रिक है, समझ में भी आया होगा आपको, है ना, भूलेगी भी नहीं जल्दी। बस आपको फिगर थोड़ा सा ध्यान रखना है, है ना। ये कब लगेगी, जब दो तीनों साइड से तीनों साइड हमारी सममित हो, है ना, ये आकृति हमारी सममित होनी चाहिए, तीनों साइड में हमारे बेस की संख्या बराबर होनी चाहिए, समान होनी चाहिए, है ना। तो चलिए हम ये आखिरी क्वेश्चन और कर लेते हैं। ये क्वेश्चन हम पहले लेक्चर में कर चुके हैं, वहाँ पे थोड़ा सा ए, कह सकते हैं लो लेवल का क्वेश्चन था, है ना, वहाँ पे थोड़ा सा आकृति थोड़ा सा लो थी, है ना, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा मीडियम लेवल के और अपर लेवल के क्वेश्चन दोनों हैं। तो यहाँ से देखिए कैसे करेंगे। जब ये पूरी आकृति होती थी, ये ऐसे ये पूरी आकृति होती थी, इसके बीच में इसके अंदर एक ट्राइंगल्स होता था और इसकी तीनों, तीनों साइड को टच करता था। उसके जो अं-, अंदर वाले ट्राइंगल्स के जो कॉर्नर हैं तीनों साइड में टच करते थे, है ना। तो इसको हमने काउंट किया था कैसे, ये पूरा एक, ये पूरा दो, है ना, ये पूरा तीन और ये पूरा चार और इसके बाद ये बड़ा वाला पाँच, है ना। तो यहाँ से हम कह सकते हैं इसको कैसे काउंट करेंगे, उसी तरह करिए, ये पूरा एक, ये पूरा दो, है ना, ये पूरा तीन और ये बड़ा वाला चार और ये पाँच, है ना। तो हम कह सकते हैं यहाँ से देखिए पाँच ट्राइंगल्स तो यहाँ हो गए हमारे। अगर आपको ये समझ में नहीं आ रही आकृति तो आप पीछे वाला लेक्चर देख सकते हैं, पुराना वाला, है ना, उसमें आपको समझ में आ जाएगा। पाँच। अब देखिए यहाँ से जो रेखा डाल दी ना, तो यहाँ से त्रिभुज डबल नहीं हो गए, तो यहाँ से हम ये दोनों त्रिभुज गिनने पड़ेंगे। तो यहाँ से कह सकते हैं दो यहाँ से, दो यहाँ से, दो यहाँ से, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि यहाँ से हमारे ट्राइंगल्स आ जाएंगे छः, है ना। अब ये तीसरा ट्राइंगल्स नहीं गिनेंगे, बताइए तीसरा गिनेंगे? नहीं गिनेंगे, तीसरा नहीं गिनेंगे क्योंकि हम ये बड़ा वाला गिन चुके हैं। तो यहाँ से ट्राइंगल्स आ जाते हैं हमारे पास ग्यारह, है ना। अगर आपको ये समझ में नहीं आए तो देखिए यहाँ से आप इसको ब्रेक कर लीजिए, यहाँ से ब्रेक कर लीजिए, यहाँ से ब्रेक करके ले जाइए, अलग अलग कर लीजिए। अब देखिए यहाँ से आपको पता है ना तीन होते हैं ट्राइंगल्स, तीन होते हैं ना, वन टू और ये बड़ा वाला थ्री। तो यहाँ से यहाँ में इसमें थ्री, इसमें थ्री, इसमें थ्री, तो टोटल ऑफ ट्राइंगल्स नाइन हो जाएंगे, नाइन हो जाएंगे ना। जब नाइन हो जाएंगे, जब इनको आप लाएंगे जोड़ देंगे, जोड़ देंगे इन तीनों के बेस से देखिए ये ट्राइंगल्स बन जाएगा, टेन हो जाएंगे, है ना, टेन हो जाएंगे कि नहीं। अब बताइए जोड़ दिया तो ये बड़ा वाला ट्राइंगल नहीं बन गया, पहले था क्या बड़ा वाला? नहीं था, तो हम कह सकते हैं यहाँ से बी इलेवन। समझिए, समझने का खाली खेल है, आप समझ नहीं पा रहे हैं। सेम आकृति है, सेम आकृति इसी की है, लेकिन यहाँ पे एक ट्राइंगल और इसके अंदर आ गया है, इस ट्राइंगल्स के अंदर एक ट्राइंगल और आ गया है, है ना। तो अगर आप चाहें तो यहाँ से इरेज कर दें, ये लाइन जो है, ये लाइन ना, ये लाइन ना, ये ये लाइन अगर आप इरेज कर दें तो कल वाली सेम आकृति बन जाती है, है ना। उसको हम कैसे कट काउंट करेंगे, कैसे गिनेंगे, तो यहाँ से देखिए अंदर वाले से, अंदर वाले ट्राइंगल्स में यहाँ पर नंबरिंग दीजिए वन टू थ्री फोर, तो यहाँ से फोर ट्राइंगल्स बन जाते हैं, तो यहाँ से फोर काउंट कर लेते हैं, है ना। फिर इसके बाद ये अंदर वाला ये ख़त्म हो गया, है ना। फिर इसके बाद ये बाहर आते हैं, हम बाहर आते हैं और इसी तरह से फिर यहाँ पे काउंट नंबरिंग देते हैं, यानी वन टू थ्री और ये फोर, तो यहाँ से फिर फोर आ जाता है हमारा। तो इस तरह से देखिए, और एक ट्राइंगल्स हम काउंट करते थे यहाँ से बड़ा वाला, तो इस तरह से हम बड़ा वाला ट्राइंगल्स काउंट कर लेते थे। तो यहाँ से हमारे टोटल नंबर्स ऑफ ट्राइंगल आ जाते हैं दस, यहाँ से आ जाते हैं नाइन। तो इस तरह से हम नाइन निकाल लेते हैं ना। लेकिन अब यहाँ पे ये जो एक लाइन आ जाती है, ये लाइन, ये लाइन, ये लाइन आ जाती हैं, है ना। तो ये ट्राइंगल्स को क्या करती है, दो बराबर भागों में डिवाइड कर देती हैं, है ना। तो यहाँ से दो ट्राइंगल्स और बन जाते हैं। तो यहाँ से हम कह देंगे कि ये दो ट्राइंगल्स, ये दो ट्राइंगल्स और ये दो ट्राइंगल्स, छः ट्राइंगल्स और बन जाते हैं हमारे पास, है ना। और ये बड़ा वाला ट्राइंगल्स तो हम काउंट ही कर चुके हैं। तो यहाँ से हम कह, कह सकते हैं कि हमारे नंबर्स ऑफ ट्राइंगल आ जाएंगे पंद्रह। तो इस तरह से आप इस सवाल को उड़ा सकते हैं। आपको ये क्वेश्चन समझ में भी आया होगा। तो नंबर ऑफ ट्राइंगल से रिलेटेड हमारे पास क्वेश्चन हो गए हैं ख़त्म।
तो इस तरह से हम काउंट कर सकते हैं ना। आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। इस तरह से सारे ट्राइंगल्स के रिलेटेड क्वेश्चन हम कर सकते हैं, है ना। अब हम स्क्वायर पे वीडियो लेके आएंगे, स्क्वायर पे हम स्क्वायर काउंट करने पे लेक्चर लेके आएंगे, तो उनको आपको समझाएंगे उनके सारे टाइप जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आप इन लेक्चर को एक दो दिन में रिपीट कर लीजिएगा एक बार और, तो इससे क्या होगा कि इसकी इमेज आपके माइंड में और अच्छी से क्लियर हो जाएगी, है ना। तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद।